सावनेर तहसील के खापरखेड़ा निकट ग्राम पोटा के फुटाने महाराज मठ में श्री गुरुवर्य देवराव जी वनवे महाराज के मार्गदर्शन में आध्यात्मिक वारकरी बाल संस्कार शिविर की परंपरा है। दिनांक 5 मई से 25 मई तक 21 दिवसीय सांस्कृतिक शिविर का आयोजन किया जा रहा है। इस शिविर को दिनांक 22 मई को समूचे nagpur जिलों के योगमय करने वाले वरिष्ठ योग मार्गदर्शक पूर्व nagpur जिला पतंजलि प्रभारी जाछुराम शर्मा, जिला महिला पतंजलि प्रभारी उर्मिला जुवारकर, वरिष्ठ योग शिक्षक किशोर ढूंढेले आदि योग तज्ञों ने मार्गदर्शन कर शिविरार्थी बच्चों से संवाद साधते हुए योग प्राणायाम आसन आदि का महत्व बताया। इस अवसर पर मार्गदर्शन में वरिष्ठ योग तज्ञ जाछुराम शर्मा ने कहा कि जिस घर की नींव मजबूत होती है वे घर आसानी से नहीं टूटते। उसी प्रकार ही अपने शरीर के मजबूती के लिए योग प्राणायाम आसन तथा आहार का महत्व होता है। जो व्यक्ति नियमित योग करता है उससे बीमारियां दूर भागती है तथा धर्म संस्कृति और योग एक मजबूत राष्ट्र निर्माण की नींव होती है। और आप सभी बच्चे देश का भविष्य हो और आपको संजोना हमारी जिम्मेदारी है। इस शिविर में श्रीमद् भगवद गीता, श्री हरिपाठ, अभंग, ओवी, शास्त्रोक्त मृदंग वादन, गायन, पावल्य और अभंग आदि की जानकारी पर बल देते हुए शिक्षण एवं विस्तृत जानकारी दी जाती है। बचपन से ही बच्चों में संस्कारित संस्कार उनके भविष्य में समय-समय पर उनके उत्थान के लिए कार्य कर रहे हैं। उनके उज्जवल भविष्य की नींव रखने में मदद करना, इसके लिए शिविर के अवसर पर उन्हें अनुशासन, सदाचार, आचरण, सद्बुद्धि, कृतज्ञता और छोटों के प्रति प्रेम, बड़ों के प्रति सम्मान देने का प्रयास किया जा रहा है। इसके लिए श्री देवराव महाराज वनवे nagpur प्रयासरत है। अध्यक्ष संजय वंजार, सचिव चंद्रशेखर लांडे, संयोजक परसराम भड़ आदि मिलकर बच्चों में वारकरी संप्रदाय के साथ सुसंस्कृत समाज के निर्माण के हेतु सुंदर कार्य के लिए तन मन धन से पुरुषार्थ कर रहे हैं। आज के सत्र की शुरुआत वरिष्ठ योग शिक्षक किशोर ढूंढेले द्वारा योग की जॉगिंग से कर ताड़ासन, वृक्षासन, सूर्य नमस्कार आदि से, वहीं महिला पतंजलि nagpur जिला प्रभारी उर्मिला जुवारकर ने शिविर में बच्चों के अच्छे स्वास्थ्य के लिए और उनकी शारीरिक क्षमता को बढ़ाने के लिए खेल खेल में योग के गुर बताए। शारीरिक तथा मानसिक शांति हेतु नियमित योग करने की सलाह इस अवसर पर दी गई। वरिष्ठ युवा योग शिक्षक निखिल भूते, विजय लांडे, माधुरी चरडे प्रमुखता से इस दौरान उपस्थित थी। वहीं पिछले 20 दिनों से जारी इस शिविर में पतंजलि योग समिति खापरखेड़ा शिविरार्थियों को योग प्राणायाम, सूक्ष्म व्यायाम, सूर्य नमस्कार, आसन, योगासन आदि से अपने शरीर को स्वस्थ रखने के लिए रोजाना सुबह 6 से 7:30 बजे तक पालक संरक्षक अमरचंद जैन, मुख्य योग शिक्षक लक्ष्मण काळे, प्रतीक करंडे, रंगराव ठाकरे, वंदना इंगले आदि प्रयासरत है। साथ में सहयोग शिक्षिका रंजिता सोनवने, अनिल कनौजे, पूनमचंद निनावे, ललिता वानखड़े, रंजना काळे, शीतल सोनकुसरे आदि का सहयोग है। तहसील में योग दिन निमित्त पूर्वाभ्यास मुहिम के संचालन नेहरू युवा केंद्र राष्ट्रीय युवा कोर के रूप में प्रकाश डंडारे कार्यरत है। श्री संत फुटाने महाराज देवस्थान के विश्वस्त तथा सहयोगियों की विशेष सहयोग प्राप्त रहा है। INBCN NEWS के लिए सावनेर से किशोर ढूंढेली की रिपोर्ट।
Studio.